खेरिया airport पर आगरा से बेंगलोर जाने वाले डेढ़ सौ यात्रियों को कई दिक्कतों का सामना करना पड़ा। दोपहर दो बजकर पचास मिनट पर निकलने वाली बेंगलोर की फ्लाइट पकड़ने आए डेढ़ सौ यात्रियों को एयरफोर्स कर्मियों ने गेट पर ही रोक लिया। एयरफोर्स कर्मियों द्वारा एयरफोर्स स्टेशन परिसर में ड्रिल खत्म होने के बाद ही प्रवेश की बात कही गई, जिसके बाद यात्रियों के विरोध करने पर यात्रियों को अपना सामान के साथ पैदल जाने की अनुमति मिल गई। डेढ़ किलोमीटर तक सभी यात्री पैदल चले। पूरे मामले को लेकर airport परिसर में यात्रियों ने जमकर हंगामा किया। इसके चलते बैंगलोर फ्लाइट 10 मिनट की देरी से दोपहर तीन बजे रवाना हुई।
खेरिया airport के अर्जुन नगर गेट पर शनिवार को बेंगलोर जाने वाली फ्लाइट को पकड़ने पहुंचे डेढ़ सौ यात्रियों को तमाम दिक्कतों का सामना करना पड़ा। बेंगलुरु के लिए विमान में बैठने जा रही यात्रियों को खेरिया airport के अर्जुन नगर गेट पर एयरफोर्स कर्मियों ने रोक लिया। यात्रियों को एयरफोर्स कर्मियों द्वारा बताया गया कि वायुसेना की ड्रिल चल रही है, इसलिए वे ड्रिल खत्म होने के बाद ही अंदर प्रवेश ले सकते हैं। कुछ यात्रियों ने विरोध करते हुए airport अधिकारियों से शिकायत की, जिसके बाद एयरफोर्स कर्मियों ने सभी यात्रियों को पैदल जाने की अनुमति दे दी। गेट से विमान तक का रास्ता करीब डेढ़ किलोमीटर का था। डेढ़ किलोमीटर तक बच्चों से लेकर महिलाएं सहित अन्य यात्री पैदल चले, जिसके बाद बीच रास्ते में airport प्रशासन ने यात्रियों को लाने के लिए बस भेजी, पर एयरफोर्स कर्मियों ने बस को मिसाइल चौराहे पर ही रोक लिया। इस कारण एक यात्री पीछे छूट गया और समय पर airport नहीं पहुंच सका। मिसाइल चौराहे से airport तक यात्रियों को बस से ले जाया गया। इस पूरी घटना के चलते बेंगलोर फ्लाइट 10 मिनट की देरी से दोपहर तीन बजे रवाना हुई। खेरिया airport के निदेशक नीरज श्रीवास्तव का कहना है कि airport प्रशासन और इंडिगो कंपनी को एयरफोर्स द्वारा ड्रिल की कोई सूचना नहीं दी गई थी। यदि समय रहते ड्रिल की सूचना मिल जाती तो यात्रियों को भी जानकारी पहुंचा दी जाती, जिससे यात्री अपने निर्धारित समय पर ही airport पहुंचते। अब सोमवार को एयरफोर्स अधिकारियों से इस विषय में लेकर बैठक की जाएगी। DG MAHARAJA NEWS के लिए रितिका फुलवानी की रिपोर्ट।